Hello everyone, welcome to scoring science. तो एज you know agroforestry की क्लासेस चल रही हैं। पिछले दो वीडियोस agroforestry की अपलोड हो चुकी हैं जो कि आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, और उसके पढ़ने के बाद ही आज थर्ड पार्ट है agroforestry का। अगर आपने वो दोनों नहीं देखे हैं तो पहले आप उसको देखिए, तभी आपको बेटर समझ में आई आ पाएगी ये वीडियो। तो फर्स्ट जो वीडियो थी उसमें agroforestry की डेफिनेशंस थी और उसके क्लासिफिकेशंस हमने किए थे। क्लासिफिकेशंस में पहला पार्ट आ चुका था जिसमें हम लोग किया था अरेंजमेंट ऑफ कंपोनेंट्स, मींस कि क्लासिफिकेशन agroforestry का as the respect of time के बेस पे हमने किया था। और उसके बाद आज uh, हम लोग पढ़ने वाले हैं स्ट्रक्चरल बेस पे agroforestry को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। तो चलिए देखते हैं उसका क्लासिफिकेशन। फर्स्ट है agri silviculture system, ठीक है। तो देखिए एग्री का मीन्स यहाँ पे आपको पता है एग्रीकल्चर मीन्स खेती है, और silviculture का मीन्स यहाँ पे आप मान के चलिए फॉरेस्ट की क्रॉप, यानी कि फॉरेस्ट को मान के चलिए, ठीक है। एग्री मीन्स मान के चलिए कृषि, और फॉरेस्ट मीन्स मान, silviculture मीन्स मान के चलिए आप फॉरेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे एक तरीके का कॉम्बिनेशन किया गया है, मीन्स कि एग्रीकल्चर का प्लस फॉरेस्ट ट्रीज का, दोनों का कॉम्बिनेशन को ही agri silviculture system कहा गया है, यानी कि एक कंबाइंड सिस्टम है। देखिए इसमें क्या होता है कि means use of land for the concurrent production of agriculture crops and forest crop इधर साइमल्टेनियसली और अल्टरनेटली। मीन्स कि एक ही लैंड पे, कोई एक लैंड है वहाँ पे एग्रीकल्चर के एग्रीकल्चर क्रॉप के साथ साथ फॉरेस्ट क्रॉप का भी ग्रो किया जाता है साइमल्टेनियसली या फिर अल्टरनेटली। अल्टरनेटली मीन्स का साइमल्टेनियसली तो मीन्स साथ साथ हो गया, अल्टरनेटली मीन्स हो गया कि सपोज that यहाँ पे पहले क्रॉप फॉरेस्ट क्रॉप लगाई गई है, फॉरेस्ट क्रॉप के कंप्लीट होने के बाद या इन बिटवीन एग्रीकल्चर क्रॉप को भी ग्रो किया जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से अल्टरनेटिवली भी और साइमल्टेनियसली भी forest crop and agriculture crop दोनों का प्रोडक्शन किया जाता है, ठीक है। अब देखिए एग्रीकल्चर ट्री क्रॉप्स इंक्लूड, जैसे कि अब एग्रीकल्चर जो ट्री क्रॉप्स हैं इसमें से आ, हो गया coffee, oil palm, coconut, citrus, rubber, papaya आदि आ, जो ट्रीज होते हैं जो कि एग्रीकल्चर ट्री क्रॉप के अंदर आते हैं उनको लगाया जाता है। और, और silviculture में ऐसे प्लांट्स मीन्स जिससे फॉडर भी मिल जाए और साथ साथ में शेडो भी मिल जाए कि जो ये एग्रीकल्चर ट्री क्रॉप्स है उनके लिए शेडो का काम भी करते हैं। तो इस तरीके से इनकी अपनी इकोनॉमिक वैल्यू अलग होती है, इससे भी हमें प्रोडक्शन इसका भी मिलेगा और साथ साथ में एग्रीकल्चर क्रॉप को भी कोई हार्म नहीं पहुंचेगा और उनके लिए भी यूज़फुल रहेगा, ठीक है। In this form of agriculture system there is keen competition between the two types of crops for water, nutrient, light and space. Agriculture crop को और फॉरेस्ट क्रॉप को, तो इस तरीके से जो कंपटीशन देखने को मिलता है वो काफ़ी कंपटीशन किस चीज़ के लिए होता है। देखिए सपोज दैट एक ही लैंड में दोनों चीज़ें लगाई हैं, ये मान के चलो ये यहाँ पे एग्री क्रॉप है, एग्रीकल्चर क्रॉप है और यहाँ पे आपकी ये Silviculture क्रॉप। कंपटीशन आपका होता है वो हो सकता है वाटर के लिए, वाटर सप्लाई के लिए और न्यूट्रिएंट के लिए और सनलाइट के लिए, स्पेस के लिए, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं। Improve fallow species in shifting cultivation and tongya cultivation. देखिए शिफ्टिंग कल्टीवेशन और टोंगिया कल्टीवेशन एक हिसाब से एक Silviculture का ही एक पार्ट है। शिफ्टिंग कल्टीवेशन में खेती की जाती है, एक रोटेशनल पीरियड होता है और सेम एज टोंगिया सिस्टम, कहीं कहीं पे इसको टोंगिया सिस्टम भी कहते हैं और अलग अलग नामों से जाना जाता है। इस तरीके से इसमें क्या हो, होता है कि जो स्पीसीज होती है वो स्पीसीज जो होती है वो इम्प्रूवमेंट होता है उनमें। और दूसरी बात, इसको हम लोग बहुत डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि अभी अगर इसको डिस्कस करने लगेंगे तो स्ट्रक्चरल बेस्ड जो क्लासिफिकेशन हम लोग पढ़ रहे हैं वो कंप्लीट नहीं हो पाएगा, ठीक है। अभी यहाँ पे इतना समझ लीजिए, जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन है, टोंगिया सिस्टम है, ये agri Silviculture का ही एक एग्जाम्पल है, ठीक है। और मल्टीपर्पज़ ट्री स्पीसीज होती है और एली क्रॉपिंग, एली क्रॉपिंग या हैजग्रो इंटरक्रॉपिंग जो होती है वो भी agri Silviculture का ही एक पार्ट है, एग्जाम्पल है। Multipurpose tree and shrubs in farm land और wind breaks and shelter belts जो बनाए जाते हैं खेतों में, वो भी agri Silviculture का ही एक उदाहरण है। मीन्स कि विंड ब्रेक्स और शेल्टर बेल्ट से क्या होता है कि जो एग्रीकल्चर क्रॉप होती है, जैसे विंड क्रॉप, विंड ब्रेक का काम कर लेते हैं आपके फॉरेस्ट क्रॉप, जैसे कि आपको यहाँ पे पता चल रहा है जो फॉरेस्ट ट्रीज़ हैं ये विंड ब्रेक का काम कर लेते हैं और जो नीचे की ये ट्री, ये जो क्रॉप्स लगाई गई है इसमें ताकि इनका हार्म ना पहुँच सके, किसका, विंड का, ठीक है। तो एक तरीके से एक ऐसे बेल्ट, बेल्ट के फॉर्म में प्लांट को प्लांटेशन किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग एक एक करके नेक्स्ट वीडियोस में पढ़ते रहेंगे, जिससे कि कॉन्सेप्ट इजीली क्लियर हो जाएगा। अब नेक्स्ट बात आती है, ये तो हमने पढ़ा agri Silviculture, और नेक्स्ट बात आती है silvi pastoral system. देखिए इसमें क्या होता है कि सिल्विक तो आपने पढ़ा ही है, forest crop, pastoral system, pastoral के अंदर आ जाता है आपका पास्चर और एनिमल्स, यानी कि लिव स्टॉक आ जाता है। देखिए इसमें it means a land management system such an uh, which forest are managed for the production of food as well as for rearing of domesticated animals. Means कि इसमें दोनों को बेनिफिट मिल सके। uh, आपका ट्री एंड श्रब्स को यूज़ किया जाता है प्राइमरली फॉडर और लिव स्टॉक को प्रोड्यूस करने के लिए, मतलब कि फॉडर को प्रोड्यूस करने के लिए uh, जो एनिमल्स है उनके लिए फॉडर भी मिल जाए और साथ-साथ में uh, वो ट्रीज से हमें और बेनिफिट्स भी मिल सके, ठीक है। बट इसका प्राइमरली जो होता है ग्रो करने का जो एम होता है वो है आपका ट्री श्रब्स का कि फॉडर उनको मिल जाए, ठीक है।
और जो ये सिस्टम है, ये सिस्टम मतलब कि जो जहाँ पे ड्राई एरियाज़ होते हैं वहाँ पे फॉडर की डिमांड काफ़ी ज़्यादा होती है, तो वहाँ पे जो ये सिस्टम है वहाँ पे इसकी बहुत ज़्यादा नीड होती है। फिर trees contribute to increased pasture productivity, और trees as usual trees increase करते हैं जो पास्चर की प्रोडक्टिविटी है उसमें, और एट द सेम टाइम वो नेचुरल शेल्टर भी देते हैं एनिमल्स को। जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं उनको एक रहने के लिए घर, शरण मिल जाती है, जिसलिए जिससे कि वो धूप से बच सकते हैं या वेदर प्रॉब्लम, क्लाइमेटिक कंडीशन जब हार्श होने लगती है तो तब वहाँ पे रह सकते हैं कुछ टाइम के लिए, उनको शेल्टर मिल सकता है, ठीक है। फिर है the trees may include both wood yielding trees and fodder yielding trees. अब देखिए Silviculture के अंदर क्या होता है कि इसमें यील्ड भी ट्रीज यानी कि जो टिम्बर है, टिम्बर अच्छा खासा मिल सकता है, यानी कि ऐसे पेड़ भी लगाए जा सकते हैं जिससे हमें लकड़ी मिल सके, ठीक है। एंड फॉडर यील्डिंग ट्रीज भी लगाए, यानी कि ऐसे पेड़ भी लगाए जा सकते हैं जिससे फॉडर मिल सके, चारा मिल सके, चारे वाले जो प्लांट्स हैं वो मिल सके, चारा मिल सके किसके लिए, एनिमल्स के लिए, ठीक है। फिर acts as a natural carbon sink, reducing carbon dioxide and emission significantly. देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये सिर्फ इसी के लिए नहीं, ये जो जो हम जितने भी पार्ट पढ़ रहे हैं उसके लिए, यानी कि agri silviculture का कॉम्बिनेशन देख लो, देख लीजिए, या सिल्वी पास्चरल का कॉम्बिनेशन देख लीजिए, या फिर तीनों का, agri silvi pastoral तीनों का। तो इसमें एक मेन और एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये कार्बन की जो मात्रा है इसको काफ़ी कम कर लेते हैं, जिससे कि ग्लोबल वार्मिंग जो है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड का सीधा जो डायरेक्ट जो लिंक है वो है ग्रीन हाउस गैस और किससे, क्या कहते हैं, ग्लोबल वार्मिंग से, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, जितने ज़्यादा पेड़ होंगे, जितने ज़्यादा ग्रीनरी होगी, उतना ज़्यादा कार्बन की जो परसेंट है, कार्बन की जो मात्रा है, वो कार्बन इमिशन है वो कम होगा, रिड्यूस होने लगेगा, क्योंकि कार्बन को अपटेक कौन करते हैं, प्लांट्स करते हैं। जितने ग्रीन प्लांट्स होंगे उतना ज़्यादा कार्बन क्या होगा, इमिशन कम होगा, ठीक है। अब देखिए the fodder may include natural grasses और improved fodder grasses seeded artificially. देखिए अब फॉडर को या नेचुरल ग्रासेस जो होते हैं होते हैं या फिर इम्प्रूव जो फॉडर होते हैं उनको आर्टिफिशियली भी लगाया जाता है और नेचुरली भी ये हो सकते हैं, ठीक है। जैसे कि प्रोटीन बैंक हो गया आपका, and living fence of fodder trees and hedge trees and shrubs on pastures. देखिए पास्चर्स में ट्री एंड श्रब्स लगा सकते हैं और जो फॉडर ट्रीज़ हैं उससे एक फेंसिंग की जा सकती है, जिससे कि एक फेंसिंग का काम भी ये कर कर सकते हैं। कुछ श्रब्स ऐसे होते हैं। और बाकी इसकी इम्पोर्टेंस देखते हैं तो इंडिया में ये क्या है कि इंडिया में क्या या कहीं पे भी जहाँ पे भी इसको लगाया जाता है तो वहाँ पे ये लोकल क्लाइमेट कंडीशन जो होती है, लोकल क्लाइमेटिक कंडीशन को कंट्रोल करते हैं, रेगुलेट्स करते हैं on buffering against temperature and wind extreme, और साथ साथ में फेवरेबल जो इन्वायरमेंट प्रोडक्शन होता है या favourable environment for livestock जो होता है उसको प्रोवाइड करते हैं, यानी कि इन्वायरमेंट कंडीशन अपने आप ही अच्छी हो जाएगी, बेहतर होती है। और इससे एनिमल जो वेलफेयर है इसमें भी इम्प्रूवमेंट देखने को मिलता है और साथ साथ ये तो है कि सॉइल की क्वालिटी बढ़ती है, ये भी एक इसका इम्पोर्टेंस है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, थर्ड पार्ट है इसका agri silvi pastoral system. देखिए इसमें आपको ना जो ये क्लासिफिकेशन है इसमें आपको दो या तीन चीज़ें याद करनी है, यानी कि एक एग्री, एग्री और सिल्वी और पास्चुरल, ठीक है। एग्री मीन्स आपका मान के चलिए कि एग्रीकल्चर क्रॉप, ठीक है, जो भी आपकी धान गेहूँ ये सारी चीज़ें होती हैं जिससे हमें ग्रेन्स मिलते हैं वो क्रॉप, ठीक है। और सिल्वी मीन्स मान के चलिए आप फॉरेस्ट ट्रीज, ठीक है, जो बड़े ट्रीज होते हैं फॉरेस्ट ट्रीज, और या फिर वो हो सकते हैं फॉडर भी हो सकते हैं एंड फ्यूल दोनों हो सकते हैं। और पास्चर में आप मान के चलिए एनिमल्स को, ठीक है, लिव स्टॉक या एनिमल्स को मान के चलिए, ठीक है। तो इसी का कॉम्बिनेशन कहीं ना कहीं पहले क्या था, जब सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था, एग्री और सिल्वी का कॉम्बिनेशन पढ़ा था, ठीक है। और जो इसका एग्जाम्पल्स थे एग्री सिल्वी के एग्जाम्पल्स थे, ये थे शिफ्टिंग कल्टीवेशन एंड ऑल, ठीक है। और उसके बाद है सिल्वी और पास्चुरल हमने सेकंड पे पढ़ा, जो कि अभी हमने आपने देखा, ठीक है। और उसके बाद अभी क्या है, इसमें तीनों का ही कॉम्बिनेशन है, यानी कि इसका एग्री सिल्वी एंड पास्चुरल तीनों का ही कॉम्बिनेशन है, जिसमें क्या है, एग्री मीन्स मैंने बता दिया आपको एग्रीकल्चर क्रॉप्स हैं, ट्री सिल्वी मीन्स ट्रीज हो गया, और पास्चुरल में आ जाएगा आपका एनिमल्स, ठीक है। तो देखिए this system is a combination of, जो कि मैंने बता दिया, the land is managed for the concurrent production of the agriculture and forest crop and for grazing by domestic animals. देखिए इसमें क्या हो रहा है कि फार्मर्स हैं, फार्मर्स को के लिए भी फूड मिल रहा है। फार्मर्स के लिए फूड कहाँ से मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे एग्रीकल्चर क्रॉप है, लाइक आपके धान गेहूँ जो भी एग्रीकल्चर क्रॉप होती है वो लगाई हुई है, ठीक है। तो फार्मर को फूड तो मिल ही मिल रहा है और साथ साथ में ट्रीज़ लगाए हैं। अब हमने कहा कि ट्रीज़ लगाए हैं तो ट्रीज़ ये फॉडर फ्यूल कुछ भी हो सकता है, फॉडर का भी हो सकता है। तो इससे क्या हो रहा है, एनिमल्स को भी क्या मिल रहा है, उनका खाना मिल रहा है, ठीक है। और साथ साथ में हमारा जो इन्वायरमेंट कंडीशन है वो भी इम्प्रूवमेंट हो रही है, ठीक है। कार्बन इमिशन कम हो रहा है, तो क्या काफ़ी बेनिफिशियल है और लैंड का पूरा यूज़ हो रहा है, ठीक है, जिससे कि बैरन लैंड रही नहीं रहेगी और लैंड की फर्टिलिटी भी बनी रहती है। और नेक्स्ट पढ़ते हैं, if a unit of land is managed under crop rotation और practices which may include production of food grains fodder and wood has provision of for grazing cattle, जो कि हमने पढ़ लिया। अगर क्रॉप रोटेशन की तरह भी उसको लैंड को मैनेज किया जाता है, यानी कि सपोज that एक टाइम पे ये क्रॉप लगा दी, उसके कुछ टाइम बाद फिर अगर फिर नेक्स्ट टर्म में नेक्स्ट कोई क्रॉप लगाई गई, उसमें नेक्स्ट टर्म में कोई और क्रॉप, इस तरीके से भी अगर हम यहाँ पे लगाए जाते हैं क्रॉप्स तो उसके लिए भी काफ़ी ये हेल्पफुल रहता है। और जिससे कि क्या हो जाएगा, कैटल्स को चरने के लिए भी एक मिल जाएगा।
और साथ साथ में फॉडर चारा जो है चारा मिलता रहेगा प्रॉपरली, और क्रॉप्स से फार्मर्स को और क्रॉप से फार्मर्स को फूड भी मिलता रहेगा, जिससे कि वो उसकी इकोनॉमिक जो कंडीशन है वो भी अच्छी हो सकती है। ट्रीज से आपके बता ही दिया मैंने आपको, फॉडर एंड फ्यूल दोनों ले सकते हैं। अगर फ्यूल है तो इससे अच्छी खासी इकोनॉमिक वैल्यू बनी रहेगी, ठीक है, और ईंधन मिल रहा है तो अच्छी बात है। और क्रॉप्स शायद शेल्टर से होता है, शेडो से ये होता है कि एनिमल्स को प्रॉपर उनका चारा मिलते रहेगा, ठीक है। और इसकी इंपॉर्टेंस है, इंपॉर्टेंस सिर्फ इसकी नहीं है, इंपॉर्टेंस काफ़ी जो जितने भी हमने ऊपर पढ़े हैं प्रीवियस उन सब की इंपॉर्टेंस है। Improve the nutritive value for of animal feed due to the supply of green fodder. ये है आपका जहाँ जहाँ पास्चरल आ रखा है तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस है उसकी कि न्यूट्रिटिव वैल्यू जो है एनिमल्स फीड की वो ग्रीन फॉडर सप्लाई ज़्यादा होगा तो इससे कि क्या होगा कि उसकी जो एनिमल की न्यूट्रिटिव जो वैल्यू है वो इम्प्रूव होगी, ठीक है। और this is also the best practice for soil conservation तो होगा ही होगा, सॉइल मीन्स कि सॉइल इरोजन होने से बचेगी और सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ेगी, और सॉइल की जो न्यूट्रिएंट साइक्लिंग है ये भी न्यूट्रिएंट रिसाइकलिंग के लिए भी जो ये इस तरीके की प्रैक्टिसेस हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। And which also helps to reduce chemical fertilizer purchases. देखिए अब इससे क्या होगा कि लाइव स्टॉक जहाँ पे यहाँ पे जब ऐड हो जाता है इस सब चीज़ों में तो क्या होता है कहीं ना कहीं केमिकल जो फर्टिलाइजर्स हैं इनका इनको परचेज करना धीरे धीरे कम हो जाता है, क्योंकि सफिशिएंट उसमें हमको अमाउंट में सफिशिएंट अमाउंट में मैन्योर मिलता है। तो इससे क्या होता है कि कि केमिक इंसान केमिकल फर्टिलाइज़र की तरफ उतना नहीं जाएगा, ठीक है। और साथ साथ में इससे लोकल क्लाइमेट भी इम्प्रूव होता है। लोकल क्लाइमेट मीन्स आसपास का जो भी क्लाइमेट है उसका वातावरण जो है वो आपका हेल्थी रहता है। और साथ साथ में जो फार्म की प्रोडक्टिविटी है, प्रोडक्टिव कैपेसिटी है वो बढ़ती है। और उसके साथ साथ में जो उसका प्रोडक्टिव लेवल है वो तो बढ़ता ही बढ़ता है, साथ साथ में जो फार्मर्स हैं फार्मर्स की इनकम भी इन यहाँ पे काफ़ी इंक्रीज़ होती है इस तरीके से। This practices help for the beautification of the surrounding areas. और साथ साथ अगर कहीं पे कोई बंजर ज़मीन है उसके इंस्टीड ऑफ बंजर ज़मीन कहीं पे कोई चीज़ें खेती हो रही है तो ग्रीनरी देख के तो ब्यूटी तो बनती ही बनती है, ब्यूटी तो दिखाई ही देती है। तो इस तरीके से लैंड यूज़ का, लैंड का प्रॉपर यूज़ भी हो जाता है, ठीक है। और देखिए आपने होम गार्डन्स देखे होंगे, होम गार्डन्स मीन्स कि घरों में जो सब अगर जो ज़मीन बची हुई है या कोई लैंड का पार्ट बचा है तो वहाँ पे भी लोग खेती करना पसंद करते हैं या या चाहे वो हो सकते हैं ऑर्नामेंटल प्लांट्स ही हो सकते हैं या सब्जी वगैरह कुछ ऐसा कुछ यूज़ कर लेते हैं। और आजकल तो लोग, आपने देखा ही होगा, आजकल लोग टाउन्स में, सिटी एरियाज़ में क्या करते हैं कि जो छत होती है, छत में भी अच्छा खासा एक जो गार्डन है वो ग्रो कर लेते हैं। और फिर है woody hedge grow for mulch, green manure and soil conservations, ये सारी चीज़ें भी इसी का एग्जाम्पल हैं, ठीक है। ये तो हमने तीन पढ़ लिए जो जिसमें हमको तीन ही वर्ड याद करने थे। एक था एग्री, ठीक है, और दूसरा था सिल्वी और थर्ड था पास्चरल, ठीक है। ये तो इन तीनों का कॉम्बिनेशन था। पहले पहला वाला एग्री एंड सिल्वी का था, दूसरा वाला सिल्वी एंड पास्चरल का था, एंड तीसरा वाला जो है वो तीनों का कॉम्बिनेशन था, ठीक है। अब बात आती है जो फोर्थ वाला है वो है मल्टीपर्पज़ ट्री प्रोडक्शन, ठीक है। मल्टीपर्पज़ मतलब कि मल्टी मीन्स तो आप जानते हैं एक से ज़्यादा, ठीक है। तो इस तरीके का फॉरेस्ट ट्री प्रोडक्शन सिस्टम जो होता है, इसमें होता है आपका वुड भी, आपको लकड़ी लकड़ी मिलेगी, फॉडर मिलेगा, फॉडर मीन्स चारा आपको बताई दिया, जिससे कि सॉइल प्रोटेक्शन एंड सॉइल का रिक्लेमेशन होते रहेगा, यानी कि घना जंगल मान के चल लो आप एक हिसाब से वहाँ पे, या फिर एक ऐसी तरीके का एक लैंड को इस तरीके से ग्रो किया करवाया जाता है जहाँ से हमको अब नीडी चीज़ सारी जो जितनी भी चीज़ें हैं वो यूज़फुल चीज़ें हमें मिल सकें। देखिए forest tree species are regenerated and managed for their ability to produce wood. उनको ऐसे फॉरेस्ट को ऐसे फॉरेस्ट को वहाँ पे चूज़ करके लगाया जाता है उस एक, किसी एक एरिया में जिसकी इकोनॉमिक वैल्यू बहुत अच्छी होती है और जिसकी जो प्रोड्यूसिंग जो वुड देने की जो कैपेसिटी होती है वो भी काफ़ी अच्छी होती है। But leaves and और fruits there are suitable for food and fodder. देखिए अब लीव्स जो हैं वो काम आ जाएंगी किस चीज़ के लिए, फॉडर के लिए काम आ जाएंगे, और फ्रूट्स एंड फ्रूट्स जो है वो काम आ जाएगा आपका फूड के, एज अ फूड या फॉडर के काम आ जाता है, ठीक है। In addition to wood the trees may yield fruits, flower, leaves, barks, roots, gums, honey, medicines. देखिए ये सारी चीज़ें फाइव एफ का प्रिंसिपल मैंने आपको बताया था, फाइव एफ मिलते हैं हमें फॉरेस्ट से, तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ ले, यहाँ से ले सकते हैं, यानी कि फ्रूट हो गया, फ्लावर हो गया, फ्यूल हो गया और फॉडर हो गया, ये सारी चीज़ें यहाँ से फॉरेस्ट से हमें मिल सकते हैं। मल्टीपर्पज़ मीन्स एक से ज़्यादा या दो से ज़्यादा जो चीज़ें हमें वहाँ से मिल रही हों तो उसको मल्टीपर्पज़ forestry प्रोडक्शन कहते हैं। मेडिसिन्स भी मिलती हैं अच्छी खासी, ऐसी औषधि जो मिलती हैं वो फॉरेस्ट से मिलती हैं, ठीक है। तो ये तो हम मल्टीपर्पज़ आप, आपको समझ में आ गया होगा। अब बात आती है एपीकल्चर और एक्वाकल्चर की। देखिए एपीकल्चर मीन्स आपके आपको ये पता होना चाहिए कि एपीकल्चर मीन्स होता है हनी बी का जो स्टडी होती है, हनी बी की जो को ग्रो करने की या जो हनी बी के बारे में पढ़ाई जाती है या पढ़, पढ़ाई होती है तो उसको बोलते हैं एपीकल्चर। ग्रो जो होता है वो एपीकल्चर होता है, ठीक है। और एक्वा मान के चलो आपका फिश, फिशरीज से एक्वेरियम जो आपने सुना होगा ना, तो वो एक्वा वहीं से है, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है कि एपीकल्चर को लिंक किया जाता है एपीकल्चर या आप ये कह सकते हैं एपी silviculture, ठीक है। मीन्स कि एपीकल्चर को ट्रीज के साथ।
ठीक है। एपीकल्चर मीन्स मधुमक्खियों का जो प्रोडक्शन है वो उसके साथ साथ ट्रीज़ को भी ग्रो करवाया जा सकता है। ये तो आ गया एपीकल्चर के अंदर। और वैसे एक्वाकल्चर, ठीक है, एक्वा विथ ट्रीज, ठीक। तो इस तरीके से एक्वा विथ ट्रीज मतलब कि जो प्लांट हैं, मान के चलो ये एक्वा एक्वेटिक एनिमल्स हैं, उनको एक्वेटिक जो ट्रीज़ हैं उनके साथ ग्रो करवाया जाता है। तो इस तरीके से ये कॉम्बिनेशन भी काफ़ी हेल्पफुल रहता है और काफ़ी मैक्सिमम प्रोडक्शन हमको देता है। इस तरीके से अलग अलग तरीके अलग अलग कॉम्बिनेशन करवा के काफ़ी बेनिफिट, जहाँ एक चीज़ को ग्रो करने के लिए टाइम पूरा लगता है, उतने ही एफर्ट्स लगते हैं, उसके साथ साथ अगर हम साथ साथ में अगर कोई एक और चीज़ ग्रो हो सकती है तो उससे हमको क्या होगा, डबल प्रोडक्शन मिल सकता है। इस चीज़ का बेनिफिट तो मिलेगा ही मिलेगा, और जो दूसरी चीज़ हमने लगाई है, चाहे वो पास्चर हो या चाहे वो आ, आ, ये सिल्वी हो या एग्रीकल्चर क्रॉप हो, तो उसका हमको मिल सकता है बेनिफिट, ठीक है। तो आज तो हमने इसमें Silviculture में ऑलमोस्ट कंप्लीट कर दिया है इसका जो स्ट्रक्चरल बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन था। इसके सारे पार्ट आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। और अगर आपको वीडियो किसी भी पॉइंट में हेल्पफुल रही है आपके लिए या नॉलेजेबल लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, इसके नेक्स्ट में फंक्शनल क्लासिफिकेशन आएगा। आ, तो इसका मतलब हमने अभी तक का जो क्लासिफिकेशन के अगर बेस पे देखें तो सबसे फर्स्ट में हमने टाइम के रिस्पेक्ट में देखा कि किस तरीके से क्लासिफिकेशन किया गया है agroforestry का। और अभी हमने देखा इस वाली वीडियो में हमने देखा कि स्ट्रक्चरल बेस पे किस तरीके से क्लासिफिकेशन किया गया है। हालांकि अभी इसके जो एग्जांपल्स जो मैंने बोला था कि इसकी एक पर्सनल वीडियो बनेगी, या मीन्स अलग से सेपरेट वीडियो बनेगी, जैसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन जिसमें दिखा जाएगा उसके क्या इंपॉर्टेंस है, किस कौन कौन जगह में ये ग्रो करते हैं या लगाया जाता है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन की जाती है और कहाँ पे इसको किस नाम से जाना जाता है, कौन सी मिट्टी इसके लिए सूटेबल रहती है, ये सारी चीज़ें हम लोग अलग अलग इसका एक पूरा अलग से टॉपिक होगा। वैसे ही मल्टीपर्पज़ एली क्रॉपिंग, हैज ग्रो, इन सारे इनको भी हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे उस वीडियो में, ठीक है। आज की वीडियो में बस इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए प्लीज़ बेल आइकन ज़रूर दबा लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए नेक्स्ट वीडियो का, ठीक है। Thanks for watching.